Data interpretation set number one, क्या लिखा है डायरेक्शन? डायरेक्शन लिखी है answer the questions based on the following information given below. लिखा है different number of employees in five different companies either pays income tax और do not pay income tax. The table given below shows total number of employees in the respective company and ratio of number of employees who pays income tax to the number of employees who do not pay income tax. हमें डेटा दिया गया है टेबल फॉर्म में, पांच कंपनी के नाम है। ये महज एक इत्तेफाक है, मैं डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, इनका रियलिटी से कोई वास्ता नहीं है। सो ये पांच कंपनी में अभी प्रेजेंटली इतने इतने number of employ, total number of employ काम कर रहे हैं, ठीक है। और हमें एक रेशियो दिया गया है, वो लोग जो income tax पे करते हैं उसके अगेंस्ट में वो लोग जो income tax पे नहीं करते हैं। मतलब ये लेफ्ट साइड वाले income tax पे करते हैं, राइट साइड वाले income tax पे नहीं करते हैं, ठीक है। सो डेटा काफ़ी अच्छे से दिया है, ये Easy Level की डीआई है तो ध्यान रखिएगा, इससे डिफिकल्ट बहुत सारा डिफिकल्ट हो सकता है। सो क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करते हैं। Number of employees from company TCS who pays income tax, मतलब TCS में नंबर ऑफ एम्प्लॉइज 600 है और टैक्स पे करने वाले यानी तीन है, ठीक है, तीन गुना TCS मतलब थ्री इस टू टू के रेशियो में। अब रेशियो का चैप्टर अगर आपको पता नहीं है तो आपको मैं बता दूं कि रेशियो एक न्यूनतम मानांक होता है कि उस रेशियो में अवेलेबिलिटी है। यानी अगर आपको रियलिटी फाइंड करना है, 600 टोटल एम्प्लॉई है और थ्री इस टू टू में एम्प्लॉई दिए गए हैं, ये पेइंग टैक्स वाले हैं और ये नॉन पेइंग टैक्स वाले हैं, ठीक है। सो इन दोनों का एडिशन करना होता है, ये यानी ये कितना हो जाएगा पाँच, पाँच से डिवाइड कर दो और इसको काटेंगे तो हमें मिनिमम रेशियो मिल जाएगा और वो है 120। सो 120 इंटू थ्री करेंगे तो क्या आ जाएगा 360 इस टू एक सौ बीस इंटू टू करेंगे तो क्या आ जाएगा वन, टू फोर्टी। सो एम्प्लॉई जो है TCS में 360 लोग टैक्स पे कर रहे हैं, उसके अगेंस्ट में 240 लोग टैक्स पे नहीं कर रहे हैं, ठीक है। सो, पूछा है number of employees from a company TCS who pays income tax, जो पे करने वाले कितने हैं 360 लोग हैं, is dash percentage more और less than the same company from Wipro, यानी हमें Wipro के सेम डेटा से मैच करना है। मतलब Wipro में पे करने वाले कितने हैं, तो Wipro में 780 लोग हैं टोटल और टैक्स पेइंग जो है वो एट इस टू फाइव का रेशियो है, यानी ये पे करने वाले का रेशियो है और ये नॉन पेइंग का रेशियो है। सो आठ पाँच कितना हो जाएगा तेरह, तेरह से ये टोटल डिवाइड होंगे और तेरह कितने से कटेगा भाग? सिक्स से कटेगा। सो सिक्सटी का रेशियो मिनिमम आया तो सिक्सटी को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? फोर एटी, ठीक है। और हमें इसका ही काम है तो हम दूसरा वाला नहीं ढूंढ रहे हैं। तो थ्री सिक्सटी फोर एटी से कितना ज़्यादा कम है परसेंटेज में, ऐसा पूछा है। तो जाहिर से दिख रहा है थ्री सिक्सटी जो है वो कम है फोर एटी से। सो माइनस कैसे करेंगे? देखो चार सौ से अगर हम काउंट करेंगे तो तीन सौ साठ में तीन सौ साठ और चार सौ अस्सी में बीच में फासला कितना है? सो डिफरेंस आएगा तीन सौ साठ और फोर एटी का एक सौ बीस, ठीक है। सो तीन सौ साठ एक सौ बीस कम है, कितने से कम है? चार सौ अस्सी से कम है, तो चार सौ अस्सी नीचे आएगा और इंटू हंड्रेड। सो ये कटेगा चार से और चार कटेगा यहाँ पे पच्चीस से, तो आपका आंसर क्या आएगा? पच्चीस प्रतिशत, यानी ऑप्शन बी, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। हमारा अगला सवाल है what is the ratio of number of employees from company HCL and KPIT respectively who pays income tax. यानी हमें जो income tax पे कर रहे हैं उनका ही रेशियो ढूंढना है, बट HCL और KPIT के अगेंस्ट में ढूंढना है, ठीक है। अब जब भी रेशियो ढूंढना है तो मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है, ध्यान रखना है। HCL में कितने लोग हैं? सात सौ बीस लोग हैं, पाँच और चार कितना हो जाएगा? नौ हो जाएगा। नौ से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? अस्सी से जाएगा। और हमें देखने हैं कि जो पे कर रहे हैं उसके, सो एट इंटू फाइव करना पड़ेगा, eight into five is to K P I T. K P I T में कितने लोग हैं? बारह सौ लोग हैं और थ्री इज टू फाइव में है, पाँच और तीन कितना हो जाएगा? आठ, आठ से डिवाइड करना पड़ेगा और पहले आठ वन से जाएगा, फिर पाँच से जाएगा और डेढ़ सौ आ जाएगा और पे करने वाले यानी इनसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सो वन फिफ्टी इंटू थ्री। अब मैं इसको आराम से काट सकता हूँ, ज़ीरो ज़ीरो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह जाएगा। सो मेरा आंसर आना चाहिए एट इज टू नाइन. क्या ऑप्शन में अवेलेबल है? नहीं है तो आपका आंसर जाएगा नन ऑफ द एबो, ठीक है। समझ में आ रही है बात? चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला सवाल देखते हैं। What is the average number of employees from a company Infosys and KPIT respectively who pays income tax. यानी Infosys में और KPIT में एवरेज नंबर ऑफ एम्प्लॉय कितने हैं जो income tax पे करते हैं। अब अगर हमने किसी कोई डेटा पहले कैलकुलेट किया है तो हम उसी का यूज़ करेंगे, TCS, Wipro और HCL और KPIT। सो हमें क्या चाहिए? KPIT का चाहिए, तो KPIT का हमने अभी देखा। सो डेढ़ सौ आ रहा है और पे करने वाले एक सौ तीन गुना है, तो डेढ़ सौ इंटू तीन कितना आ जाएगा? फोर्टी फाइव, फोर फिफ्टी, यहाँ पे आएगा फोर फिफ्टी। और Infosys का हमें फाइंड करना पड़ेगा। Infosys का वन ज़ीरो एट ज़ीरो टोटल है, सात पाँच बारह, बारह से डिवाइड करेंगे और बारह नाइन ज़ा कटेगा और नाइन सेवन ज़ा, सिक्स थर्टी, और हमें इसका एवरेज करना है तो प्लस करके डिवाइडेड बाय टू। इसका दोनों का एडिशन कितना होगा, छः पाँच, चार और छः दस हो जाएगा और पाँच और तीन आठ हो जाएगा, यानी एक हज़ार अस्सी हो जाएगा। डिवाइडेड बाय टू करेंगे तो पाँच सौ चालीस हमारा आंसर आएगा, यानी ऑप्शन ई। ठीक है, बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। और अगला सवाल है what is the difference between number of employees who does not pay income tax from companies KPIT and Wipro. जो income tax पे नहीं कर रहे हैं उसका हमें डिफरेंस ढूंढना है। देखो KPIT का डेटा तो हमने हाल ही में देखा, कहाँ पे KPIT का डेटा ये रहा। सो KPIT का मल्टीप्लिकेशन कितने से चल रहा था, यहाँ पे था KPIT का मल्टीप्लिकेशन चल रहा था पंद्रह, और नॉट पे में आएगा तो पाँच आएगा, पंद्रह फाइजा कितना आ जाएगा सेवन फिफ्टी, पंद्रह पच्चा पचोत्तर। और Wipro की बात करें तो Wipro का भी हमने डेटा ऑलरेडी निकाला है। Wipro का कहाँ है, सबसे पहले में है Wipro का, कि Wipro का हमें जो फ्रैक्शन मिला वो सिक्सटी और सिक्सटी इंटू फाइव थ्री हंड्रेड आएगा। Wipro का आएगा थ्री हंड्रेड नॉट पेइंग टैक्स वाला। सो, इन दोनों का डिफरेंस कितना है, इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, तीन सौ जाएगा तो चार सौ पचास, यानी ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, और अगला सवाल है what is the number of employees from company HCL who does not pay income tax. HCL का बाकी है ढूंढना, तो पाँच और चार कितना हो जाएगा नौ, नौ अठाम बहत्तर यानी एटी। और हमें क्या ढूंढना है, number of employees of from company HCL who does not pay income tax, यानी चार से गुना पड़ना पड़ेगा, एट चौका बत्तीस, यानी तीन सौ बीस हमारा आंसर रहेगा। सो ये था आज का डीआई। मुझे उम्मीद है आपको सॉल्यूशन समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले डीआई के साथ।